10 साल देश पिराज करने के बाद एन चनाव के पहले इन लोगों को C.A. की बात करनी पड़ रही है अगर 10 साल में कुछ अच्छा काम कर लेते तो शायद आज C.A. की जगे अपने कामों पे वोट मांग रहे होते आज देश के सामने सबसे बड़ी समस्या महंगाई और बेरोजगारी की है किसी को भी घर चलाना मुश्किल हो रहा है इतनी ज्यादा महंगाई हो गई है कमर तोड महंगाई हो रही है उधर हमारी युवा दरदर की ठोकरे खा रहे हैं रोजगार के लिए उनके ओपर डंडे लाठियां बरसाई जा रही है ऐसे में सरकार बेरोजगारी और महंगाई का समाधान ढूंडने की बजाए सीए की बात कर रही है तो यह बड़े दुख की बात है यह सीए आखिर है क्या बीजेपी की केंदर सरकार का कहना है कि तीन देश बांगलदेश पाकिस्तान और अफगानिस्तान इन तीन देशों के अलप संख्यक जो है वो अगर भारत की नागरिक्ता लेना चाहें तो उन्हें भारत की नागरिक्ता दे दी जाएगी इसका मतलब बड़ी संख्या में यहां से अल्प संख्या को को हमारे देश में लाया जाएगा उनको रोजगार दिये जाएंगे उनके लिए घर बनाये जाएंगे उनको यहां बसाया जाएगा अजीब बात है ना बीजेपी की केंदर सरकार से हमारे बच्चों को रोजगार दिये नहीं जारे पाकिस्तान से लोगों को लाके उनके बच्चों को रोजगार देना चाते हैं हमारे लोगों के पास तो घर नहीं है भारत के तो धेरो लोग बेघर हैं लेकिन बीजेपी वाले पाकिस्तान से लो भारत सरकार का जो सरकारी पैसा हमारे परिवार और देश के विकास पे खर्च होना चाहिए, वो पैसा पाकिस्तानियों को भारत में बसाने पे खर्च किया जाएगा. इन तीन देशों में लगबक धाई से तीन करोड अल्प संख्यक हैं, ये तीनों बहुत गरीब देश हैं, जैसे ही भारत के दरवाजे खुलेंगे, इन तीन देशों से भारी भीड हमारे भारत में आ जाएगी. अगर इन धाई तीन करोड में से डेड़ करोड लोग भी भारत आ गए, तो कौन देगा इनको रोजगार? कहां बसाओगे इनको? BJP वाले अपने घर में बसाएंगे क्या इनको? इनके अपने घर में रखेंगे क्या इनको? BJP वाले देगे क्या इनको रोजगार? कौन की गंदी राजनीती है इन तीनों देशों से डेड़ दो करोड़ लोगों को अगर भारत ले आया गया और उनको चुन-चुन के इस तरह से देश के अलग-अलग भागों में बसाया गया जिससे जहां जहां बीजेपी के वोट कम है वहां जुगियां डालके अगर इन लोगो को वहां बसाया गया तो वहां वीजेपी का एक पक्का वोट बैंक तयार हो जाएगा बीजेपी के वोट बढ़ जाएंगे और आने वाले इस चुनाव में तो नहीं आने वाले भविश्य के चुनाव में बीजेपी को इससे बहुत बड़ा चुनावी फायदा मिल सकता है ऐसा कुछ लोगों का कहना है पूरी दुनिया में कोई भी देश अपने पड़ोसी देशों के गरीबों को अपने घर नी लाना चाहता पड़ोसी देशों के लोगों को अपने देश में आने से रोकने के लिए पूरी दुनिया में हर देश तरह तरह के कानून बनाता है और पे बिजली की तारे लगा ही जाती है ताकि पड़ोसी देश का कोई भी व्यक्ति हमारे देश के अंदर ना सके बीजे पी शायद अकेली पार्टी है पूरी दुनिया की जो पड़ेसी देश के गरीब लोगों को अपने देश में घुसाने के लिए दरवाजे खोल रही है बिल्कुल उल्टा कर रही है एक और बात है सोचने की पिछले 10 सालों में 11 लाक से जादा भारत के बड़े-बड़े अमीर उद्योपती और व्यापारी भारत छोड़के चले गए यह लोग भारत में फैक्टरी चलाया करते थे इंडस्ट्री चलाया करते थे बड़े-बड लाना ही है तो इन लोगों को वापस भारत लेके आओ ना जो भारत छोड़के चलेगा यह भारत आएंगे इनके पास पैसा है भारत में इंवेस्ट करेंगे नहीं नहीं फैक्ट्रियां खोलेंगे नहीं व्यापार खोलेंगे अपने बच्चों को रोजगार मिलेगा यह क् कि बंगला देश के पाकिस्तान की और अफगानिस्तान के लोगों को हमारे देश में लाके बसाएंगे और उनको हमारे बच्चों के हक के रोजगार उनको देंगे यह लोग कह रहे हैं कि 2014 के पहले आई हुए घुसपैटियों को इन नागरिक्ता दी जाएगी ऐसा नहीं है यह तो शुरुवात है एक बार यह सिलसला चालू हो गया एक बार दर्वाजे खुल गए तो फिर बहुत बड़ी संख्या में पाकिस्तानी और बंगलादेश से लोगों को इन अगरिक्ता दी जाएगी देख लेना अगले चनाव में यह बीजेपी वाले इस तारीख को बढ़ा के 2024 कर देंगे कि 2024 के आई हुए पहले वाले लोगों को दी जाएगी और फिर इसे और आगे बढ़ा देंगे मोटी मोटी बात यह है कि पाकिस्तानियों और बांगलादेशियों के लिए भारी संख्या में भारत आने के लिए बीजेपी सरकार ने दरवाजे खोल दिये यह देश के लिए बेहत खतरनाक है और इसका सबसे जादा खामियाजा उत्तरपूर नौर्थ इस्टन स्टेट्स भुगत रहे हैं खासकर आसाम आसाम के लोगो नागरिक्ता देंगे उनको हम बसाएंगे असाम में बसागे असाम के लोग बहुत नाराज है एक तरह से देखा जाए तो हीमनत वश्विष शर्मा मुख्य मंत्री हैं उन्होंने धोखा दिया अपने लोगों को अपने आसाम के लोगों की खातिर उन्हें सिए का वि रोध करना चाहिए था उन्हें कहना चाहिए था कि असाम के लोगों की संस्कृति और भाषा दोनों खत्रे में यह बिल्कुल बर्दाश्ट नहीं किया जाएगा तो दोस्तों पूरे देश की मांग है कि सीए को वापस लिया जाए